So hello and welcome दोस्तों। आ, ये जो वीडियो है RVUNL राजस्थान के स्टैटिक जीके का जो पार्ट है दोस्तों, आप लोगों को काफ़ी सारे लोगों को स्टैटिक जीके में परेशानी हो रही थी और मैंने आपको सीधा सोल्यूशन नहीं बताया। आप जितने क्वेश्चन हो सकते हैं वो क्वेश्चन कीजिए। तो यहाँ ये जो वीडियोस है मैंने पहले अपलोड की थी, बट मैं आपके लिए दोबारा अपलोड कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को नॉलेज हो सके, क्योंकि कई लोगों को ये वीडियोस नहीं मिल रही थी। अब आपको क्या करना है, बस इन वीडियोज़ को देखना है, क्वेश्चन सुनने हैं और आंसर उसके आपको याद करने हैं। ऑप्शन वाइज ये रखा है। अगर आप लोगों को इसकी PDF चाहिए तो जो इस वीडियो के जितने भी क्वेश्चन है जहां पर अवेलेबल है, मैं उस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप बस पूरी वीडियो देखिए, वीडियो को एंजॉय कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको भी जीके में हेल्प हो सके।
So hello and welcome friends, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। सो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, इस लॉकडाउन के दौरान हम लोग आपके लिए राजस्थान जीके से संबंधित सभी प्रश्नों के लिए दोस्तों आपके लिए एक सीरीज़ लेके आए हैं, जिसमें आपके बहुत सारे अलग अलग टॉपिक के हम लोग क्वेश्चन करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, हम लोग यहाँ पर जो है टॉपिक वाइज क्वेश्चन कर रहे हैं। आपको बहुत ही कम बुक्स ऐसी होंगी जहाँ पर आपको टॉपिक वाइज इतने सारे क्वेश्चन एक साथ मिल जाएँ। बाकी हर जगह पर आपको क्या है दोस्तों, एक साथ मिक्स में क्वेश्चन मिलते हैं जहाँ पे आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और अच्छे से लर्न भी नहीं पाता। मगर यहाँ हम आपके सामने हर एक टॉपिक वाइज अलग अलग वीडियो लेके आए हैं दोस्तों। हर टॉपिक के लिए आपको अलग से सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन मिलेंगे। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में जो हमारे टॉपिक रहने वाला है दोस्तों, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट अगर टॉपिक बोला जाए राजस्थान के इतिहास का, राजस्थान की जी के, आर्ट एंड कल्चर हिस्ट्री का, वो है राजस्थान के दुर्ग एवं किले। तो इससे संबंधित सभी प्रश्न आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लोग करेंगे, तो पूरी वीडियो बिना स्किप करे दोस्तों अंत तक देखेगा ताकि आपको हर एक क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो जाए। और जितने भी दोस्त चैनल पर नए हैं या फिर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेवें। जो बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर दें ताकि आपको जितने भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन के अपडेट हैं आप लोगों को मिलते रहे। आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और एक एक करके सभी क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, वह दुर्ग जो महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित नहीं है, भैंसरोडगढ़, मचान दुर्ग, भोमट दुर्ग, बसंती दुर्ग। तो ये सभी तीनों दुर्ग महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित है, मगर जो भैंसरोडगढ़ दुर्ग है वो भैंसा और रोड़ा नामक दो व्यापारियों द्वारा निर्मित किए गए थे। अगला प्रश्न है, त्रिकूटाकृति का निन्यानवे निन्यानवे बुर्जों वाला दुर्ग कहाँ है? जैसलमेर, गागरोन, हनुमानगढ़ या चित्तौड़गढ़। तो जो निन्यानवे बुर्जों वाला दुर्ग है दोस्तों वो आपका है जैसलमेर दुर्ग में। अगला क्वेश्चन, कौन सा किला जौहर स्थल के लिए प्रसिद्ध है? चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, तारागढ़ या गागरोन। तो चित्तौड़गढ़ का किला है जो कि जौहर के लिए प्रसिद्ध है। इन ऑप्शन में चित्तौड़गढ़ का किला हमारा सही होगा। अगला देखिए, निम्न में से जयबाड़ किसका नाम है? तोप का, किले का, पुस्तक का, स्थान का। जयबाड़ दोस्तों जयगढ़ किले में रखी हुई तोप है जो कि एशिया की सबसे बड़ी तोप है। इसका सही उत्तर हो जाएगा तोप। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान का कौन सा किला सुवर्णगिरी के नाम से जाना जाता है? बूंदी का किला, जैसलमेर का किला, सेवाना किला या जालौर का किला। तो जालौर का किला सुवर्णगिरी के नाम से जाना जाता है।
अगला प्रश्न है, गढ़ बीठली नाम से कौन सा दुर्ग प्रसिद्ध है? चित्तौड़गढ़, तारागढ़, कटारगढ़ या कुंभलगढ़? तो अजमेर वाला जो तारागढ़ का किला है वो गढ़ बीठली के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि वो गढ़ बीठली की पहाड़ी पर स्थित है। अगला प्रश्न, झालीबाव पहाड़, बाबड़ी और मामा देव का कुंड निम्न में से किस दुर्ग में? चित्तौड़गढ़, गागरोन, कुंभलगढ़ या तारागढ़? तो झालीबाव बाबड़ी और मामा देव का कुंड कुंभलगढ़ दुर्ग में स्थित है जो कि सवाई माधोपुर में है। अगला प्रश्न, बीकानेर के जूनागढ़ किले का निर्माण किसने कराया? राव बीका, महाराजा राय सिंह, राव कल्याणमल या महाराजा अनूप सिंह? तो महाराजा राय सिंह थे जिन्होंने बीकानेर के जूनागढ़ किले का निर्माण कराया, जिसे बीकानेर का किला भी कहते हैं। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा गढ़ सुदर्शनगढ़ के नाम से जाना जाता है? नाहरगढ़, जयगढ़, सज्जनगढ़ या तारागढ़? तो दोस्तों सुदर्शनगढ़ के नाम से जाना जाता है वो है आपका नाहरगढ़ किला। अगला प्रश्न है, मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने कराया? राव मालदेव, राव चंदसेन, राव जोधा या राव सिया? तो मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण कराया राव जोधा ने चिड़िया टू की पहाड़ी पर दोस्तों। अगला प्रश्न, किस पहाड़ी पर जोधपुर का मेहरानगढ़ दुर्ग है? तो देखिए अभी मैंने आपको बताया चिड़िया टू की पहाड़ी पर मेहरानगढ़ दुर्ग है। चित्तौड़गढ़ दुर्ग के विजय स्तंभ का वास्तुकार कौन था? मांडव, जीता, जैता या दीपा? तो विजय स्तंभ जो है कीर्ति स्तंभ है, उसका जो रचयिता है वो जैता है। निम्न में से कौन सा दुर्ग धानवन दुर्ग है? दोस्तों जो जमीन पर या रेगिस्तान में होता है, रेगिस्तान के बीचों बीच, उसे धानवन दुर्ग कहते हैं और जैसलमेर दुर्ग एक धानवन श्रेणी का दुर्ग है। अगला प्रश्न देखिए, वह किला जिसकी आज़ादी व अस्तिमा की रक्षा के लिए वहां के ठाकुरों ने गोला बारूद खत्म होने पर चांदी के दोगे गाले गए थे। तो दोस्तों जब अंग्रेजों के साथ युद्ध हुआ था तब एक किला था जहाँ पर गोले खत्म हो गए थे, तब वहाँ उन्होंने चांदी से भरे गोले बनाए और उन्हें दागा था। तो वो जगह थी चूरू का किला। चूरू का किला दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट, चूरू के किले में सिर्फ एक ही क्वेश्चन आता है कि वह कौन सा किला था जहाँ पर चांदी के गोले दागे गए या चूरू के किले में कौन से गोले दागे गए, तो वो आएगा चांदी के गोले, और अंग्रेजों के साथ ये युद्ध हुआ था। अगला प्रश्न, झालरापाटन में नवलखा दुर्ग की नींव किसने रखी? मदन सिंह, पृथ्वी सिंह, रतन सिंह या जालिम सिंह? तो झालरापाटन में नवलखा दुर्ग की जो नींव रखी गई थी वो पृथ्वी सिंह के समय रखी गई थी। अगला प्रश्न देखिए, घूंघट, घूंगड़ी, बांद्रा, इमली ये सब क्या है? तारागढ़ अजमेर की प्राचीर विशाल बुर्जों के नाम, मारवाड़ लोक परंपरा में जातियों के गोत्रों के नाम, मेवाड़ आंचलिक में स्त्रियों के पहनावे के नाम, राजस्थानी खान पान की विधियाँ। तो हम लोग यहाँ किलों की बात कर रहे हैं, तो ये तारागढ़ अजमेर की जो प्राचीर है वहाँ पर विशाल बुर्जों के नाम है घूंघट, घूंगड़ी, बांद्रा और इमली। अगला प्रश्न, यह एक ऐसा किला है जिसका दरवाजा कोई आक्रमणकारी नहीं खोल सका। हसम निजामी का यह कथन राजस्थान के किस किले के बारे में है? जैसलमेर, जालौर, चित्तौड़ का किला या तारागढ़ का किला? तो हसम निजामी का ये जो कथन है जालौर किले के बारे में है। अगला प्रश्न देखिए, बसंती नामक किले का निर्माण किसने कराया? कुंभा, बीसलदेव, राणा प्रताप या महारावल जैत्र सिंह तेज सिंह? तो बसंती नामक किले का निर्माण सिरोही में राणा कुंभा के द्वारा करवाया गया था।
गुब्बारा, नुसरत, नागपल्ली, गजक, ये किसके नाम है? ये सभी दोस्तों जोधपुर किले में जो तोप है उसके नाम है गुब्बारा, नुसरत, नागपल्ली व गजक। अगला प्रश्न देखिए, गर्भगुंजन तोप निम्न में से किस दुर्ग में है? तो गर्भगुंजन नामक जो तोप है तारागढ़ किले में है। बूंदी का जो तारागढ़ किला है वहां पर गर्भगुंजन तोप है। बनवीर ने किस किले में नौ कोठा मकान या नवलखा भंडार का निर्माण करवाया? मांडलगढ़, अचलगढ़, चित्तौड़गढ़ या रणथंभौर। तो बनवीर द्वारा जो नौ कोठा मकान या नवलखा भंडार का निर्माण कराया गया वो था आपका चित्तौड़ का दुर्ग। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? मूर्ति तस्करों के लिए प्रसिद्ध तिमनगढ़ किला है। बिल्कुल दोस्तों ये सही है। नवलेखा किला बूंदी में नहीं, देखिए पिछला ही क्वेश्चन है, वह चित्तौड़ में है। केहरीगढ़ का किला कुंभलगढ़ में, ये भी गलत है। घोड़े की मजार आमेर में नहीं है, अजमेर में तारागढ़ किले में, तो सिर्फ यही किला अपना ऑप्शन सही है। निम्न में से किस दुर्ग को यूनेस्को ने विरासत दुर्ग में घोषित नहीं किया है? तो देखिए गागरोन दुर्ग यूनेस्को की लिस्ट में है, आमेर का दुर्ग यूनेस्को की लिस्ट में है, जैसलमेर का है, मगर आपका जो मांडलगढ़ का किला है वो यूनेस्को की लिस्ट में अभी नहीं है। अगला प्रश्न है, बादल महल किस दुर्ग में है? तारागढ़, कुंभलगढ़, नाहरगढ़ या चित्तौड़गढ़? तो आपका बादल महल है दोस्तों कुंभलगढ़ में है, जहाँ पर कि महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है, कौटिल्य ने दुर्गों की चार प्रमुख कोटियां निर्धारित की, निम्न में से कौन सी वो नहीं है? औद्योगिक, थानवन, वन या एरण। तो एरण नाम की है ये कौटिल्य के द्वारा निर्धारित नहीं की गई थी, ये शुक्र के द्वारा निर्धारित की गई थी। अगला प्रश्न, वह किला जिसमें एक जैसे नौ महल है, आमेर, जोधपुर, नाहरगढ़ या जूनागढ़। तो एक जैसे नौ महल जहाँ पर है वो किला है नाहरगढ़। नाहरगढ़ किले में अपनी नौ पासवानों के लिए माधो सिंह ने ये किला नाहर नौ महल बनवाए थे। इनमें से कौन सा एक राजस्थान में जल दुर्ग का उत्तम उदाहरण है? तो सबसे बेस्ट जो जल दुर्ग है राजस्थान में वो है गागरोन का किला। उसके बाद भैंसरोडगढ़ भी एक जल दुर्ग है और एक नीमराणा का किला है, वो भी आपका जल दुर्ग में ही आता है। अगला देखिए, मेवाड़ की आंख किसे कहा जाता है? अचलगढ़, ये सिरोही में तो गलत हो जाएगा, चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़ या सज्जनगढ़। तो दोस्तों जो मेवाड़ की आंख कहा जाता है वो कुंभलगढ़ दुर्ग को कहा जाता है, क्योंकि ये मेवाड़ और मारवाड़ की सीमा पर है। अगला क्वेश्चन देखिए, ऐसा किला रानी जाए पाए भले ही हो, ठकरानी जाए के पास नहीं, किस दुर्ग के संदर्भ में यह उक्ति कही गई है? बसंतीगढ़, कुचामन, तिमनगढ़ या मंडल राय। तो ये जो बात है कुचामन दुर्ग के बारे में कही गई है। ये एक दोस्तों ऐसा प्रश्न है जो कि आपने आज तक नहीं पढ़ा होगा, तो इस वीडियो में आपको काफ़ी ऐसे प्रश्न मिलने वाले हैं जो कि आपने पहली बार भी पढ़े होंगे। अगला क्वेश्चन है, मेहरानगढ़ दुर्ग में निम्नलिखित में से किसकी मजार है? मीरान साहब की, अब्दुल्ला खां की, भूरे खां की या दीवान शाह की? तो मेहरानगढ़ दुर्ग में भूरे खां की मजार है और शेर शाह सूरी की मजार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजपुताने का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट किसे कहते हैं तथा वह दुर्ग राज्य का प्रथम लिविंग फोर्ट कहलाता है? तो चित्तौड़ का दुर्ग राजस्थान का प्रथम लिविंग फोर्ट है और उसके बाद सेकंड नंबर पे आता है जैसलमेर। सिर्फ यही दो किले हैं जो राजस्थान में लिविंग फोर्ट हैं। लिविंग फोर्ट वो होता है दोस्तों जहाँ पर लोग अभी भी रहते हैं।
बूंदी दुर्ग में बने हुए महलों के बारे में किसने लिखा है कि इसका निर्माण भूत प्रेतों के द्वारा किया गया है? तो ये लिखा है लुडिया लुडियार्ड किपलिंग के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न, चिन्ह का टीला, चिल्ल का टीला किस दुर्ग का उपनाम है? मेहरानगढ़, जयगढ़, अचलगढ़ या सज्जनगढ़? तो चिल्ल का किला जो नाम है जयगढ़ का ही उपनाम है। अगला क्वेश्चन देखिए, एशिया की सबसे बड़ी तोप किस दुर्ग में रखी गई है? तो ये मैंने आपको पहले भी बता दिया, जयगढ़ नामक जगह पर एशिया की सबसे बड़ी तोप रखी है जिसका नाम जयबाण है। किस दुर्ग के विशाल परकोटे को जालिम कोट कहते हैं? सोनारगढ़, गागरोन, रणथंभौर या बयाना? तो जालिम कोट दोस्तों गागरोन दुर्ग में है, जो कि झाला जालिम सिंह के द्वारा बनाया गया था। 1544 ईस्वी में शेरशाह सूरी ने किस दुर्ग पर अधिकार किया? आमेर, कुंभलगढ़, रणथंभौर या मेहरानगढ़? तो मेहरानगढ़ दुर्ग पर अधिकार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीरत सिंह सोढा व धन्ना बीवा की छतरी किस दुर्ग में है? तो धन्ना बीवा ही दोस्तों मामा भांजा के नाम से जाने जाते हैं और आप सभी को पता है कि मामा भांजा की जो छतरी है वो मेहरानगढ़ दुर्ग में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजमेर के मैगजीन दुर्ग का निर्माण किस शैली में हुआ? तो अजमेर का जो मैगजीन दुर्ग है दोस्तों वो अकबर का किला है और अकबर के द्वारा निर्माण कराया गया, तो ये पूरा मुस्लिम शैली का बना हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? हमको अब गलत कथन पर टिक करना है कि कौन सा कथन गलत है। देखिए, तारागढ़ को राजस्थान का जिब्राल्टर कहा जाता है, बिल्कुल सही है। लूण कंसन बीकानेर जो है उसे राजस्थान का राजकोट कहा जाता है। जैसलमेर को राजस्थान का अंडमान कहते हैं, मगर कुंभलगढ़ को राजस्थान का वेल्लोर नहीं कहते हैं, ये बिल्कुल गलत है। राजस्थान का वेल्लोर कुंभलगढ़ को नहीं कहते हैं। आगे आएगा दोस्तों कि राजस्थान का वेल्लोर का किला किसे कहते हैं, मगर अभी हम आपको नहीं बताएंगे, आगे नेक्स्ट जैसे ही आएगा हम आपको बता देंगे। अगला देखिए, एकलिंग प्रशस्ति का रचनाकार कौन था? रामकीर्ति, महेश्वर, गुणभद्र या अमर कवि? तो एकलिंग प्रशस्ति का रचयिता आम्र कवि था दोस्तों, ये टाइपिंग मिस्टेक है, बाकी आम्र कवि इस तरीके से लिखा आएगा। धानवन दुर्ग डैश के बीच में होता है, जंगल, रेगिस्तान, जल या पहाड़ियों। तो धानवर श्रेणी का दुर्ग है, रेगिस्तान के बीच में स्थित होता है। अगला प्रश्न देखिए, कटारगढ़ दुर्ग किस दुर्ग का हिस्सा है? तो दोस्तों हमारा जो कटारगढ़ दुर्ग है वो कुंभलगढ़ दुर्ग में है। कुंभलगढ़ दुर्ग के अंदर ही बना हुआ एक दुर्ग है कटारगढ़ दुर्ग, जो कि बहुत ज़्यादा ऊंचाई पर है और नीचे से देखने पर लगता है कि आपकी सिर की पगड़ी गिर जाए। ये बात कही थी अबुल फजल ने। जयपुर नगर की स्थापना के समय मुख्य वास्तुकार एवं नगर नियोजन कौन था? तो जयपुर नगर की स्थापना की थी, ये मैंने आपको जब मेवाड़ राज्य का इतिहास पढ़ाया था उस समय भी क्वेश्चन करवाया था। विद्याधर भट्टाचार्य जी ने जयपुर नगर की स्थापना के समय वहाँ के वास्तुकार थे। निम्न में से कौन सा एक मंदिर गुर्जर प्रतिहार शैली का माना जाता है? सोमेश्वर मंदिर किराड़ू, समिधेश्वर मंदिर चित्तौड़गढ़, चौमुखा जैन मंदिर, जगत शिरोमणि मंदिर। तो गुर्जर प्रतिहार शैली का जो मंदिर माना जाता है एकमात्र वह है सोमेश्वर मंदिर किराड़ू का। अगला देखिए, गागरोन का किला किस निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो गागरोन का किला झालावाड़ में स्थित है। निम्न युग्मों के आगे उनके संबंधित दुर्गों को सही क्रम से जमाना है कि निम्न स्थलों के आगे उनसे संबंधित किले दुर्गों के नाम में से कौन सा सही है? जैसलमेर मेहरानगढ़ में नहीं है, गलत है। जोधपुर जूनागढ़ में नहीं है। शेरगढ़ कोसवर्धनगढ़, ये बिल्कुल सही है, बारह में है शेरगढ़ कोसवर्धन का किला।
निम्नलिखित में से कौन सा जल दुर्ग का उत्तम उदाहरण है? गागरोन का दुर्ग सबसे उत्तम उदाहरण है। कुंभलगढ़ दुर्ग का प्रमुख शिल्पी कौन था? नापा, पूजा, मंडन या गोविंद? तो कुंभलगढ़ दुर्ग राणा कुंभा के द्वारा अपनी पत्नी कुंभल की याद में बनाया गया और मंडन इसका प्रमुख शिल्पी था। किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर और आभानेरी का हर्षद माता मंदिर इनमें से कौन सी स्थापत्य शैली है? तो अभी थोड़ी देर पहले हमने करा था किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर गुर्जर प्रतिहार शैली का बना हुआ मंदिर है। बसंती किले का निर्माण किसने कराया? ये दोस्तों रिपीटेड क्वेश्चन है, स्टार्टिंग में भी आया था। बसंती किले का निर्माण राणा कुंभा के द्वारा कराया गया था सिरोही में। कोशवर्धन का दुर्ग एक अन्य नाम से भी जाना जाता है। तो अभी देखिए इससे पहले क्वेश्चन आया था, कोशवर्धन का दुर्ग शेरगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, किलों और उसके शहरों को के निम्न जोड़ों में से कौन सा मिलान सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तारागढ़ बूंदी में बिल्कुल सही, गागरोन का किला झालावाड़ में बिल्कुल सही, सोनारगढ़ जैसलमेर में बिल्कुल सही, कुंभलगढ़ उदयपुर गलत है, कुंभलगढ़ का किला उदयपुर में नहीं है, तो ये गलत माना जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन, क्योंकि कुंभलगढ़ का किला दोस्तों राजसमंद में है। नेक्स्ट है, दुर्ग जो महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित नहीं है, तो ये भी पहले आ चुका है, भैंसुरगढ़ का किला महाराणा कुंभा ने निर्मित नहीं किया। मंदिर स्थापत्य की भूमि शैली किस स्थापत्य शैली की उपशैली है? तो जो भूमि शैली दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए, नागर शैली की उपशैली मानी जाती है। लोहागढ़ दुर्ग जिस जिले में वह है, तो लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर दुर्ग का उपनाम है और ये दुर्ग भरतपुर में है। अगला प्रश्न है, कुंभलगढ़ दुर्ग के प्रमुख शिल्पी कौन थे? केशवदत्त मंडन, ये पहले भी आ चुका है, मंडन इसका सही आंसर होगा। वेल्लोर का दुर्ग, देखिए दोस्तों पहले आपका आया था और मैंने आपको तब नहीं बताया था वेल्लोर का दुर्ग, तो वेल्लोर का दुर्ग भैंसरोडगढ़ के दुर्ग को ही वेल्लोर का दुर्ग कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे कि भैंसरोडगढ़ के दुर्ग को ही वेल्लोर का दुर्ग कहा जाता है और ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग में है, चंबल और बामनी नदी के किनारे। दक्कन की चाबी किस किले को कहते हैं? फतेहपुर, तिमनगढ़, अमीरगढ़ या मंडल राय? तो जो दक्कन की चाबी कहा जाता है वो है अमीरगढ़ दुर्ग को कहा जाता है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी मुझे नहीं लगता कि बहुत सारे लोगों ने पढ़ा हुआ होगा। गागरोन दुर्ग के संदर्भ में गलत है, इसका परकोटा जालिमकोट कहलाता है, बिल्कुल सही। ये प्रसिद्ध जल दुर्ग है, ये भी सही है। इसमें हुन हुंकार तोप स्थित है, ये बिल्कुल गलत है। इस दुर्ग से संत पीपा का संबंध है, ये भी सही है। तो हुन हुंकार तोप यहाँ पर नहीं है, इसलिए ये गलत ऑप्शन है। अगला देखिए, किस दुर्ग को मुस्तफ़ाबाद दुर्ग कहा जाता है? अचलगढ़, सोनारगढ़, मेहरानगढ़ या गागरोन? तो मुस्तफ़ाबाद दुर्ग किस दुर्ग को कहा जाता है ये हमको बताना है। अचलगढ़, सोनारगढ़ दुर्ग, मेहरानगढ़ दुर्ग या गागरोन का दुर्ग, किस दुर्ग को मुस्तफ़ाबाद दुर्ग कहा जाता है? सो ज़्यादा सोचने की बात नहीं है, गागरोन के दुर्ग को ही मुस्तफ़ाबाद का दुर्ग कहा जाता है।
अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा असम्मिलित है? बादशाह दुर्ग बयाना, खैराबाद दुर्ग सिवाना, अफगानी दुर्ग करौली या खिजराबाद दुर्ग चित्तौड़। तो देखिए चित्तौड़गढ़ में ही खिजराबाद दुर्ग है। आपको ध्यान होगा तेरह सौ इक्कीस में जब अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग के बाद जीतने के बाद उसने अपने पुत्र का नाम, पुत्र के नाम पर ही इसका नाम रखा था। और खैराबाद सिवाना में जब अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था तब इसका नाम बदल के रख दिया गया था। और बादशाह दुर्ग बयाना ये भी सही है। अफगानी दुर्ग करौली ये आपका गलत है और यही आपका सही ऑप्शन माना जाएगा। किस दुर्ग के परकोटे को कमरकोट कहा जाता है? बयाना, सोनारगढ़, गागरोन या अचलगढ़। तो एक बहुत लंबा परकोटा बना हुआ है जिसे कमरकोट भी कहा जाता है, तो वो किस दुर्ग में बना हुआ है? जैसलमेर के सोनारगढ़ दुर्ग में। जोधपुर के महारा मेहरानगढ़ दुर्ग के संदर्भ में किसने लिखा है कि इस दुर्ग का निर्माण देवताओं, फरिश्तों व परियों ने किया है? तो ये पहला वाला ही है दोस्तों जो आपका क्या था, लुडयार्ड किपलिंग के द्वारा कहा गया है। उस दुर्ग की श्रेणी जिसका निर्माण जल या जल से घिरे हुए बीच में होता है तो वो कौन सा है हमारा? औदक दुर्ग। औदक दुर्ग जल से घिरे हुए दुर्ग के रूप में जाना जाता है। किलकिला, शंभुबाण, गजनी किस चीज़ के नाम है? तो किलकिला, शंभुबाण और गजनी ये तोपों के नाम है जो कि मेहरानगढ़ दुर्ग में रखी हुई हैं। अगला प्रश्न, मार्शल टाइप शैली का प्रयोग मेहरानगढ़ दुर्ग में किस महल में हुआ है? चोखेलाल महल, जसवंत थड़ा, राखी महल या विचला महल? तो मार्शल टाइप शैली का प्रयोग चोखेलाल महल में हुआ है। वह किला जिसकी रक्षा के लिए वहां के ठाकुरों ने गोला चांदी बारूद खत्म होने पर चांदी के गोले दागे। चूरू का किला, अगेन रिपीटेड क्वेश्चन है। जलग दुर्ग किस स्थान पर है? गागरोन। गागरोन किस का किला किस नदी के किनारे? चंबल, कालीसिंध, बनास या बेड़च। तो ये थोड़ा हटके क्वेश्चन है। जो गागरोन दुर्ग है आपको पता है चित्तौड़ झालावाड़ में, और वहाँ पर कालीसिंध नदी है। बसंतीगढ़ के किले का निर्माण कुंभा के द्वारा, अगेन रिपीटेड। कुंभलगढ़ की दीवार, तो आपको पता है दोस्तों कुंभलगढ़ की जो है वहाँ पर एक विशाल 36 किलोमीटर की दीवार है जो कि Guinness book of world record में भी शामिल है। अगला प्रश्न देखिए, बीकानेर के प्रसिद्ध किले का निर्माणकर्ता किसे कहा जाता है? राय सिंह को कहा जाता है। अगेन रिपीटेड क्वेश्चन है। सोनारगढ़ दुर्ग है, तो ये सोनारगढ़ दुर्ग धानवन श्रेणी का दुर्ग है जो कि जैसलमेर में है। अगला प्रश्न, इतिहास के प्रसिद्ध सिवाना दुर्ग किस जिले में है? जोधपुर, बाड़मेर, जालौर या डूंगरपुर? तो सिवाना दुर्ग हमारा बाड़मेर में है। राजस्थान का प्रसिद्ध दुर्ग बसंती दुर्ग किस जिले में? राजसमंद, पाली, उदयपुर, सिरोही। काफी और मैंने आपको बता दिया, बसंती दुर्ग सिरोही में है। त्रिभुवन नारायण शिव मंदिर जिसे अब मुगल का समिधेश्वर मंदिर के नाम से जाना जाता है, का निर्माण किसने करवाया? परमार राजा भोज ने, प्रतिहार गुर्जर नागभट द्वितीय ने, वसंतराज ने, महाराणा कुंभा ने। तो इसका निर्माण परमार राजा भोज के द्वारा किया गया था। भटनेर का दुर्ग है गिरी, वन, धानवन या जल दुर्ग। तो भटनेर का किला दोस्तों अगेन धानवन श्रेणी का ही दुर्ग है, ये भी रेगिस्तान में स्थित है।
राजस्थान के किस किले पर सबसे अधिक बार आक्रमण हुआ? आमेर, भटनेर, तारागढ़ या चित्तौड़गढ़? तो अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा देशी आक्रमणों की तो वो हुआ था तारागढ़ पे। अगर बात करें सबसे ज़्यादा विदेशी आक्रमणों की तो वो हुआ था आपका भटनेर पे। अभी हम बात करें सिर्फ सबसे ज़्यादा जो आक्रमण हुआ तो वो तारागढ़ है, और विदेशी आक्रमण की बात करें तो कम से कम चार से पाँच विदेशी आक्रमण भटनेर के किले पर हुए थे। राजस्थान का वेलोर का दुर्ग भैंसरोड़गढ़, अगेन रिपीटेड क्वेश्चन। नाहरगढ़ का पुराना नाम क्या है? सुदर्शनगढ़। दोस्तों पहले भी क्वेश्चन आ चुका है स्टार्टिंग के टाइम पे। मैगजीन स्थित है अजमेर में, मैगजीन दुर्ग है। शक्तिशाली दुर्ग बरमजोन, अगेन रिपीटेड क्वेश्चन है, बूंदी के तारागढ़ किले में। लाल लालगढ़ पैलेस कहाँ है? तो बीकानेर में ही लालगढ़ पैलेस स्थित है। किस दुर्ग का प्रवेश द्वार नौलखा दरवाजे के नाम से जाना जाता है? जयगढ़, भटनेर, आमेर या रणथंभौर? रणथंभौर किले का द्वार नौलखा दरवाजे के नाम से जाना जाता है। सालासर हनुमान जी का मंदिर राजस्थान के किस जिले में है? बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़ या अजमेर? तो सालासर हनुमान जी का मंदिर बीका चूरू जिले में है। हवा महल का निर्माण किसने कराया? तो जयपुर का हवा महल है, उसका निर्माण हमारे सवाई प्रताप सिंह जी के द्वारा किया गया है। वह किला जिसमें एक जैसे नौ महल है, आमेर का किला, जूनागढ़ का किला, नाहरगढ़ या जोधपुर। अगेन देखिए दोस्तों रिपीटेड है कि कौन सा किला है जहाँ पर एक जैसे नौ महलों का निर्माण किया गया है, वो है आपका नाहरगढ़ का किला। राजस्थान का वह किला जिसे गढ़ बीटली के नाम से अजमेर का किला है। रेगिस्तान में निर्मित दुर्ग को धानवन श्रेणी का दुर्ग कहते हैं। कोशवर्धन किले का प्रचलित नाम है भटनेर का किला, शेरगढ़ का किला। अगेन रिपीटेड क्वेश्चन, शेरगढ़ का किला। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का मकबरा किसने बनवाया? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जो मकबरा है वो ग्यासुद्दीन जी के द्वारा बनाया गया है अजमेर में। प्रसिद्ध लोहागढ़ किला अगेन भरतपुर में। तारागढ़ का किला देखिए अजमेर, अगर बूंदी होता तो बूंदी ऑप्शन सही होता, अजमेर है तभी अजमेर पे सही करेंगे। प्रसिद्ध लोहागढ़ किला किस जिले में? अगेन रिपीटेड, तारागढ़ का किला अजमेर में। किस दुर्ग के अंदर हस्तलिखित ग्रंथों का दुर्लभ भंडार जिन जिनभद्र सूरी ग्रंथ है? तो जिनभद्र सूरी ग्रंथ कहाँ पर है? जोधपुर दुर्ग, बीकानेर दुर्ग, जैसलमेर दुर्ग या अकबर का किला? तो ये आपका जैसलमेर दुर्ग में स्थित है। चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित जैन कीर्ति स्तंभ में उत्कीर्ण अभिलेखों का स्थापनकर्ता कौन था? देवा, मंडन, गुणभद्र या जीजा? तो जैन कीर्ति स्तंभ है जीजा के द्वारा अभिलेखों का स्थापनकर्ता किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवलखा बुर्ज का निर्माण किसने करवाया? बनवीर, रावत भाग सिंह, महाराणा प्रताप या कुंभा? तो नवलखा बुर्ज का निर्माण बनवीर के द्वारा किया गया है। गौरा बादल महल व नवलखा बुर्ज अगेन देखिए किस जगह पर है? तो ये जो है आपका चित्तौड़गढ़ दुर्ग में है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में चित्तौड़गढ़ के बाद दूसरा सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट जैसलमेर दुर्ग है, मैंने आपको बता दिया था। संत मालिक शाह की दरगाह कहाँ पर है? गागरोन, जालौर, शेरगढ़ या सिवाना? तो जालौर दुर्ग में संत मालिक शाह की दरगाह है। चित्तौड़गढ़ दुर्ग में यशस्वी फत्ता सिसोदिया का स्मारक कहाँ पर बना हुआ है? तो ये सातवें और अंतिम रामपोल पर बना हुआ है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा पहले नंबर का। शुक्र नीति में दुर्गों का कितने तरह से वर्णन किया था? तो शुक्र नीति में आपका वर्णन नौ तरह से किया गया था और हमारे जो कौटिल्य जी थे उनके द्वारा चार तरह का दुर्ग का वर्णन किया गया था।
किस दुले का दुर्ग का सबसे ऊंचा भाग मीरा साहब की दरगाह कहलाता है? तो तारागढ़ दुर्ग में ही मीरा साहब की दरगाह है और वही सबसे ऊंचा भाग है। भटनेर किले का शिल्पी कौन था? केकैया, सोडा, जेताया, भाव सिंह। भटनेर दुर्ग का शिल्पी माना जाता है केकैया को। किले की प्राचीर पर हमला करने के लिए रेत और अन्य वस्तुओं से एक ऊंचा चबूतरा बनाया जाता था, उसे क्या कहते थे? साता, पाशिप, परकोटा या निम्न में से कोई नहीं। तो जो एक रेत से बहुत बड़ा जो ऊंचा चबूतरा बनाया जाता था हमला करने के लिए, उसे पाशिप कहा जाता था। राजस्थान का कौन सा दुर्ग दुर्गाधिराज कहा जाता है? तो वो है हमारा चित्तौड़। इसे दुर्गों का चित्तौड़ मोड़ काफ़ी नाम है, मतलब चित्तौड़गढ़ दुर्ग के। राजस्थान का जिब्राल्टर, तो ये स्टार्टिंग में भी आ चुका है राजस्थान का जिब्राल्टर। तारागढ़ दुर्ग अजमेर को कहा जाता है राजस्थान का जिब्राल्टर। किस दुर्ग में औरंगजेब द्वारा निर्मित मीठे शाह की दरगाह है? सुवर्णगिरी, सोनारगढ़, गागरोन या मेहरानगढ़? तो जो हमारे मीठे शाह की दरगाह है वो गागरोन दुर्ग झालावाड़ में है। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान के किस दुर्ग को चिल्ल का टीला भी कहते हैं? सोनार का किला, नागौर दुर्ग, जयगढ़ दुर्ग, भद्राजन दुर्ग। तो राजस्थान का वो किला चिल्ल जिसे चिल्ल का टीला भी कहते हैं, स्टार्टिंग में ही आया था जयगढ़ दुर्ग आमेर में। झालिया रानी का मालिया महल किस दुर्ग में है? तो झालिया रानी का, झाली रानी का मालिया महल कुंभलगढ़ दुर्ग में स्थित है। गढ़ तो डैश बाकी सब गढ़ैया, तो आपने वो गाना सुना होगा, तालों में नैनीताल बाकी सब तलैया। तो इसी तरह से गढ़ में चित्तौड़गढ़ बाकी सब गढ़ैया, है ना, काफ़ी मिलता जुलता है। तालों में नैनीताल बाकी सब तलैया, इसी तरह से गढ़ में चित्तौड़गढ़ दुर्ग बाकी सब गढ़ैया। चलिए दोस्तों, मतलब थोड़ा हम फनी वे में भी क्लास को कर लेते हैं, कभी कभी पढ़ते पढ़ते बोर हो जाता है। एशिया की सबसे बड़ी माने जाने वाली जयबाण तोप, आप देखिए सबसे बड़ी जो तोप है एशिया की कहाँ पर रखी हुई है वो तोप, मतलब एक बार में आप देखिए टायरों पर, मतलब पहिए की जो है, आप सभी लोगों को ज़रूर जाना चाहिए, वो हमारी जयगढ़ दुर्ग अजमेर में है। मैं भी खुद दोस्तों गया हूँ वहाँ पे और मैंने तोप देखी हुई है अपनी आंखों से, काफ़ी बड़ी तोप है और दिन मतलब फ़ोटो खिंचाते लेते हैं, अपना तो नंबर ही नहीं आ पाया था। वीर अमर सिंह राठौड़ की शौर्य गाथा किस किले से संबंधित है? तो अमर सिंह राठौड़ जी राठौड़ जी की जो शौर्य गाथा है नागौर का किला। अब देखिए दोस्तों, काफ़ी मैं क्वेश्चन आपको ऐसे करवा रहा हूँ, मुझे नहीं लगता ये क्वेश्चन है या कुछ अमन किले वाला क्वेश्चन है या अमर सिंह राठौड़ वाला, ये जो क्वेश्चन आपने कहीं पढ़े नहीं होंगे, तो इन्हीं क्वेश्चन को मेरा कराने का मेन मोटिव है जिससे कि आपकी हेल्प हो सके एग्जाम में। कुंभलगढ़ का दुर्ग किस श्रेणी का दुर्ग है? तो सभी लोगों को पता है कुंभलगढ़ का दुर्ग एक गिरी दुर्ग के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन, उत्तरी सीमा का प्रहरी किस किले का उपनाम है? तो ये उपनाम है भटनेर के किले का, उत्तरी सीमा का प्रहरी। शाहबाद दुर्ग स्थित है त्रिकूट पर्वत पर, प्रवासन पर्वत पर, मेसा पठार पर या भामती पहाड़ी पर। शाहबाद दुर्ग भामती पहाड़ी पर है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मुझे नहीं लगता कि आपने इस तरह का क्वेश्चन कभी पढ़ा हुआ होगा।
अगला देखिए, विजयगढ़ी किस दुर्ग में स्थित है? जयगढ़, नागौर, चित्तौड़गढ़ या मेहरानगढ़? तो विजयगढ़ी जो दुर्ग है आपका जयगढ़ दुर्ग में ही एक किला है, यानी कि एक महल है, जिसे कि हम विजयगढ़ के नाम से जानते हैं। अगला देखिए, तेलिन का महल कौन से दुर्ग में? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि कई लोग नहीं पढ़ते हैं। फतेहपुर, सोजत, शेरगढ़ या शाहबाद। तो फतेहपुर दुर्ग में ही एक महल है जिसका नाम है तेलिन का महल। किलोड़ का दुर्ग किस जिले में है? बारा, पाली, बाड़मेर या सिरोही? तो किलोड़ का दुर्ग हमारा बाड़मेर में है। ये भी वो क्वेश्चन है जो कि आपने आज तक नहीं पढ़े हुए होंगे, तो इनको विशेष रूप से पढ़ेंगे। एकमात्र पठानी शैली का जो दुर्ग है राजस्थान में वो कौन सा है? मंडोर, पोखरण, अलवर या फतेहपुर। तो फतेहपुर का दुर्ग एकमात्र दुर्ग है जो कि आपका पठानी शैली में बना हुआ है। शेरगढ़ के किले का निर्माण किसने किया? शेरगढ़ का जो किला है दोस्तों वो कुषाण वंश के शासक मालदेव ने किया और इसके बाद इसका जीर्णोद्धार करने वाला था शेरशाह सूरी। सैयद की मज़ार किस किले में है? शेरगढ़ के किले में, शाहबाद के किले में, काकनवाड़ी के किले में या बयाना के किले में? तो सैयद जी की जो मज़ार है शेरगढ़ के किले धौलपुर में है। टोडगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? तो टोडगढ़ दुर्ग का निर्माण कर्नल टोड के द्वारा ही करवाया गया। इन्होंने खुद ही अपने दुर्ग का निर्माण कराया और अपने ही नाम पर ही दे दिया टोडगढ़ का किला, जो कि अजमेर में है। छाजले की आकृति में कौन सा किला है? ये दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो इसका आंसर है वहाँ से सिर्फ एक यही क्वेश्चन आता है कि छाजले की आकृति में कौन सा है। और ये जो किला है दोस्तों लगभग एक हज़ार वर्ष पुराना किला है ये। तो ये है हमारा दौसा का दुर्ग जो कि छाजले की आकृति में बना हुआ है और लगभग हम बात करें तो ये एक हज़ार वर्ष पुराना किला माना जाता है। इसमें दो मुख्य दरवाजे हैं जो कि हाथीपोल एवं मोरीपोल है। देवगिरी की पहाड़ी पर बना हुआ बड़ गुजरों के द्वारा निर्मित किया गया है। अगला देखिए, मर्दान शाह की दरगाह किस किले में? शेरगढ़ का किला, पोखरण, भरतपुर या मंडल राय मंडरायल। तो जो आपका मर्दान शाह जी हैं उनकी दरगाह मंडल राय मंडरायल के किले में है। ग्वालियर दुर्ग की कुंजी किस दुर्ग को कहते हैं? तो ग्वालियर दुर्ग की कुंजी भी मंडरायल दुर्ग को कहा जाता है। पूर्ण बौद्ध शैली का बना एकमात्र दुर्ग, पूर्ण बौद्ध शैली का बना हुआ एकमात्र दुर्ग है आपका मंडोर का किला। जी हाँ, मंडोर का किला पूरी पूरी तरह से पूर्ण बुद्ध शैली पर बना हुआ है। तो दोस्तों कभी बोलते बोलते फंबल हो जाता है तो आप माइंड ना करें और देखते रहें। औरंगजेब ने दारा शिकोह को किस किले में कैद रखा? दारा शिकोह जो है औरंगजेब का भाई था, इसने इसे काकनवाड़ी जो अलवर में है वहाँ पर इसे कैद करके रखा हुआ था। अगला देखिए, पोकरण किले का निर्माण किसने कराया? मालदेव, राव जैसल, मूलराज भाटिया, महाराजा राय सिंह। पोकरण किले का निर्माण करवाने वाले हमारे महाराजा मालदेव जी थे, जोधपुर के राजा थे। जागीरी किलों का सिरमौर किसे कहा जाता है? अहिछत्रपुर, कुचामन दुर्ग, चूरू का किला या कुंभलगढ़ का किला? तो अहिछत्र दुर्ग का जो हमारा जागीरी किलों का सिरमौर है वो कुचामन दुर्ग को कहा जाता है। अगेन देखें दोस्तों, दो बार हमारा कुचामन दुर्ग से संबंधित क्वेश्चन आ चुका है, तो अब आप ही देख सकते हैं कि जो हमारा कुचामन का किला है आपने अभी तक पढ़ा नहीं होगा और कितना इंपॉर्टेंट है। पहला जो क्वेश्चन था कि ऐसा किला रानी जाए भले ही हो ठकुरानी जाए के पास नहीं, तो ये भी कुचामन दुर्ग के संबंध में है और जागीरों, जागीरी किलों का सिरमौर भी कुचामन दुर्ग को कहा जाता है। अगला देखिए, गोपीनाथ मंदिर किस किले में है? तो गोपीनाथ जी का जो मंदिर है वो जयगढ़ के किले में बना हुआ है, जो चूरू का किला है, गोपीनाथ जी का मंदिर चूरू का किला है और जो गोविंद देव जी का मंदिर है वो आमेर के किले में है। अगला प्रश्न, अहिछत्रपुर दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? तो अहिछत्रपुर जो है नागौर का किले को ही बोला जाता है, इसका निर्माण कैमास जी के द्वारा करवाया गया था। एक कैमास है, एक केकैया आता है जो कि भटनेर के दुर्ग का शिल्पी था, ये कंफ्यूज नहीं होना इसमें। कीरत सिंह सोढ़ा की छतरी किस किले में है? तो कीरत सिंह जी जो सोढ़ा हैं इनकी छतरी किस किले में, ये आपका ध्यान हो पहले भी आ चुका है, मेहरानगढ़ के किले में कीरत सिंह जी सोढ़ा और मामा भांजा यानी कि धन्ना बेवा की छतरी है। भूरे खां की मजार किस किले में है? तो हमारे जो भूरे खां जी हैं उनकी मजार भी मेहरानगढ़ के किले में ही है। अगला क्वेश्चन देखिए, मामा भांजा की छतरी अगेन देखिए अलग से आ गया, तो ये भी इसका आंसर होगा मेहरानगढ़ का किला। प्रतिहारों की कुलदेवी कौन सी है? प्रतिहारों की कुलदेवी हमारी चामुंडा माता, जय भवानी चामुंडा माता। अजमेर में भी काफ़ी अच्छा मंदिर है चामुंडा माता का। राठौड़ों की कुलदेवी है नागणेची माता, चामुंडा, अंबिका, शीला देवी। तो राठौड़ों की जो देवी है नागणेची माता मानी जाती है, जिनका मेहरानगढ़ के किले में बहुत ही अच्छा मंदिर बना हुआ है। नेक्स्ट देखिए, शेर शाही मस्जिद किस किले में है? शेरगढ़, तारागढ़, मेहरानगढ़ या भटनेर? तो शेर शाही जो शेर सूरी की मस्जिद है वो मेहरानगढ़ के किले में ही बनी हुई है। अकबर ने मेहरानगढ़ को जीतकर अपने किस सूबेदार को वहाँ का किलेदार बनाया? आसफ का, हुसैन कुली का, हाकिम का या सुल्तान का? तो हुसैन कुली खां जी हैं जिसे उन्होंने वहाँ का किलेदार बनाया था। मेहरानगढ़ किले में चोखेलाव महल किसने बनवाया? सूरज सिंह, तख्त सिंह, अभय सिंह या मालदेव? मेहरानगढ़ किले में हमारा जो चोखेलाव महल है इसका निर्माण किसने करवाया था? ये निर्माण करवाया था तख्त सिंह जी ने, तख्त सिंह नहीं, मालदेव जी के द्वारा निर्माण करवाया गया था। मेहरानगढ़ किले में फूल महल किसने बनवाया? मेहरानगढ़ किले में फूल महल का निर्माण अभय सिंह जी के द्वारा करवाया गया था। किलकिला तोप किस किले में? तो ये किलकिला आपका पहले भी आ चुका है, आपको ध्यान हो, तो किलकिला नाम की तो मेहरानगढ़ दुर्ग में ही है। मेहरानगढ़ किले में लोह पोल का निर्माण किसने करवाया? तो मेहरानगढ़ किले में लोह पोल का निर्माण मालदेव जी के द्वारा करवाया गया है। अगला देखिए, मेहरानगढ़ पोल किले में फतेह पोल का निर्माण, लोह पोल का निर्माण तो फतेह मालदेव जी ने करवाया है और फतेह पोल का निर्माण अजीत सिंह जी के द्वारा करवाया गया है। ये वही अजीत सिंह है जिसका संबंध दुर्गादास जी से है। खेजड़ली हत्याकांड किस शासक के समय हुआ? तो खेजड़ली हत्याकांड मारवाड़ के ही अभय सिंह जी के समय हुआ था।
अगला प्रश्न है, जैकलिन कैनेडी ने किस किले के बारे में बोला था कि ये किला विश्व का आठवां अजूबा है? तो जैकलिन कैनेडी ने ये बात कही थी और ये बात किस बारे में कही थी? तारागढ़ के किले बारे में, कुंभलगढ़, रणथंभौर या मेहरानगढ़। तो ये बात जो कही गई थी वो बात कही गई थी कि आठवां अजूबा कौन सा है? आपका मेहरानगढ़ का किला। अगला प्रश्न, अमर सिंह राठौड़ की तलवार किस किले में है? तो अमर सिंह राठौड़ और मान सिंह जी की जो तलवार है वो मेहरानगढ़ के किले में है। शंभू बाण नामक तो मेहरानगढ़ किले में है। काफ़ी सारे जो अब लाइन वाइज क्वेश्चन आएंगे आपके। गजनी खां तोप किस किले में है? ये भी मेहरानगढ़, इसका आंसर भी मेहरानगढ़ है। रानीसर और पद्मासर तालाब मेहरानगढ़ दुर्ग में है। मानसिंह पुस्तक प्रकाश कहाँ पर है? ये भी मेहरानगढ़ में है। रुडयार्ड किपलिंग ने, किपलिंग ने किस के बारे में कहा कि परियों और देवताओं ने बनाया है? ये भी मेहरानगढ़ किले के बारे में कहा है। और रुडयार्ड किपलिंग ने किस किले के बारे में बोला था कि ये किला भूत और प्रेतों के द्वारा बनाया गया है? तो ये इन्होंने कही थी तारागढ़ बूंदी के किले के बारे में। देखिए एक साथ आपका आ गया दोनों। रुडयार्ड किपलिंग ने दो किलों के बारे में कहा, एक तो मेहरानगढ़ दुर्ग और एक तारागढ़ का दुर्ग। नेक्स्ट सिवाना दुर्ग। अब ये जालौर और सिवाना दुर्ग के हमारे क्वेश्चन आएंगे। देखिए सिवाना दुर्ग का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? परमार शासक मुंज, भोज परमार, वीर नारायण परमार या भीम द्वितीय। तो इसका निर्माण करवाया गया था वीर नारायण परमार जी के द्वारा। मारवाड़ के नरेशों की संकट काल में आश्रय स्थली रहता था। सिवाना का दुर्ग आश्रय स्थली रहता था मारवाड़ के नरेशों की। सिवाना का पहला साका कब हुआ था? 1308 ईस्वी में हुआ था सिवाना का पहला साका। और किसके समय हुआ था? राव सातलदेव, जो कि कानड़ देव जी के भतीजे थे। 1308 ईस्वी में सिवाना पर आक्रमण किसने किया? अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना पर आक्रमण किया था जब राज सातलदेव वहाँ के राजा थे। सिवाना के प्रथम साके के समय सातलदेव के साथ किसने विश्वासघात किया? तो वहाँ का जो पहरेदार था भावला, उसने विश्वासघात किया था और अलाउद्दीन खिलजी को सारी जानकारी महल की प्रदान की थी, जिस वजह से हाले। तो मतलब दोस्तों राजस्थान में कई युद्ध हुए और हर युद्ध में कोई ना कोई एक जो धोखेबाज होता था, विश्वासघाती होता था, जो कि दूसरी दुश्मन सेना के साथ, चाहे वो मुगल हो चाहे अंग्रेज हो, उनके साथ मिल जाता था और हमारे यहाँ के राजा हार गए। तो वो कहा जाता है कि घर का विधि लंका ढाए। तो इसी तरह से हमारे राजस्थान में बहुत सारे लोगों को हार का सामना करना पड़ा। सिवाना दुर्ग जीतने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने इस किले का ठेकेदार किसे बनाया? कमालुद्दीन गर्ग को ठेकेदार बनाया, यानी कि किलेदार। और जो हमारा जालौर का किला है उसका भी किलेदार इन्होंने कमालुद्दीन गर्ग को ही बनाया। देंकुली यंत्र किस किले में है? तो देंकुली नामक जो यंत्र है वो आपका सिवाना के किले में ही है। सिवाना का दूसरा शाखा किस समय हुआ? सिवाना का दूसरा शाखा पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में हुआ। उस समय यहाँ के जो राजा थे वो थे वीरमदेव जी, राय कल्ला मलोजी, सॉरी राव कल्ला मलोजी यहाँ के शासक थे। सिवाना दुर्ग पर पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में, आप सबको पता है पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में अकबर का शासन था, तो उस समय अकबर ने आक्रमण किया। सिवाना दुर्ग का परकोटा किसने बनवाया? तो सिवाना दुर्ग का परकोटा बनवाने वाले थे राजा मालदेव।
जय नारायण व्यास को किस किले में बंदी बनाकर रखा गया? तो जय नारायण व्यास जी का भी संबंध सिवाना किले से, इन्हें वहाँ पर बंदी बना के रखा गया। जालौर के दुर्ग में कितने साके, सिवाना दुर्ग में कितने साके हुए? तो अभी आपने पढ़ लिया कि सिवाना के दुर्ग में लगभग दो साके हुए, एक तेरह सौ आठ ईस्वी में और एक पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में, जब यहाँ पर अकबर ने हमला किया था। जालौर का किला किस नदी के किनारे बना हुआ है? बांडी, लूनी, माही या सुकड़ी? तो आपको पता है कि जालौर जो है, जालौर राज्य में कौन सी नदी बहती है? सिवाना नदी। तो इसका सही आंसर सुकड़ी नदी, सही आंसर हो जाएगा सुकड़ी नदी के किनारे बना हुआ है। जालौर के किले का निर्माण किसने करवाया? परमार शासक धारवर्षा, मुंज, भोज या वीर नारायण? इसका निर्माण कराया था परमार शासक धारवर्षा ने। दशरथ शर्मा के अनुसार जालौर के किले का निर्माण, एक्चुअली में तो इसका निर्माण धारवर्षा ने कराया था, मगर पर दशरथ शर्मा के अनुसार इसका निर्माण नागभट्ट प्रथम ने करवाया था। अलाउद्दीन खिलजी ने जालौर पर आक्रमण कब किया? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो जालौर पर आक्रमण किया गया था सर्वप्रथम 1303 ईस्वी में किया गया था। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय जालौर का शासक कौन था? कानड़ देव जी जालौर के शासक थे और इन्हीं का भतीजा राव सातल देव जो कि सिवाना दुर्ग का जो शासक माने जाते हैं। अब सातल देव जी के साथ तो भावला पवार ने विश्वासघात किया था, मगर कानव देव कानड़ देव थे जालौर के, उनके समय जब तीन तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में सिवाना दुर्ग पर हमला किया गया अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा दोबारा, तब वहाँ दहिया सरकार बीका जी के द्वारा विश्वासघात किया गया, जिस वजह से वो हार गए थे। ताज उल मा असीर का लेखक हसन निजामी ने किस किले को अभेद्य बताया? जालौर के दुर्ग को इन्होंने अभेद बताया और इन्होंने जालौर के दुर्ग के बारे में आपको ध्यान हो, स्टार्टिंग में कोई बात की थी कि एक ऐसा किला जिसका दरवाज़ा कोई आक्रमणकारी नहीं खोल सका, तो हसन निजामी जी का ज़्यादातर संबंध जालौर के किले से है। मालिक शाह की दरगाह जालौर के दुर्ग में ही है, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। परमारकालीन कीर्ति स्तंभ जो बनाया गया था परमारों के समय, वो जालौर दुर्ग में ही है। मानसिंह राठौड़ के महल किस दुर्ग में है? मानसिंह राठौड़ जी के महल मान चित्तौड़, रणथंभौर, जालौर या सिवाना, तो इनके महल जालौर दुर्ग में ही हैं। अगला देखिए, सांप्रदायिक सद्भाव का किला किस किले को कहा जाता है? अकबर का किला, लोहागढ़ का किला, चूरू का किला या जालौर का किला? तो सांप्रदायिक सद्भाव का किला भी जालौर के किले को ही कहा जाता है। नटनी की छतरी, नटनी की छतरी दोस्तों जालौर में है। एक नटनी का चबूतरा है जो कि आपका जयपुर में है, नटनी का झील भी है। काफ़ी चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है। वीरमदेव की चौकी किस किले में है? तो वीरमदेव की चौकी आपका जालौर में ही है। और अलाई मस्जिद है, अलाई मस्जिद मस्जिद भी आपकी जालौर में है, जो कि अलाउद्दीन खिलजी की मस्जिद है। जालौर में कुल मिला के कितने साके हुए? तो जालौर में एकमात्र साका हुआ था राव कानड़ देव जी के द्वारा। जयगढ़ के किले का निर्माण किसने करवाया? मानसिंह, मिर्जा राजा जयसिंह, सवाई जयसिंह या फिर राम सिंह? तो जयगढ़ के किले का जो निर्माण करवाने वाले थे वो थे हमारे सवाई जयसिंह जी।
जयगढ़ का नाम किस राजा के नाम पर है? सवाई जयसिंह के नाम पर। जयगढ़ में जयबाण तोप किसने बनवाई? तो जयगढ़ में जयबाण तोप भी सवाई जयसिंह के द्वारा ही बनवाई गई थी। सवाई जयसिंह के भाई चीमा जी को किस किले में बंदी बनाया गया? नाहरगढ़, आमेर, जयगढ़ या चित्तौड़गढ़? तो इनके भाई चीमा जी को जयगढ़ के किले में बंदी बनाया गया था। जयपुर शहर का राजमुकुट किस किले को कहा जाता है? तो जयपुर शहर का जो राजमुकुट है वो नाहरगढ़ किले को कहा जाता है। राजस्थान का अंतिम बड़ा दुर्ग कौन सा है? नाहरगढ़। राजस्थान का जो सबसे बड़ा अंतिम दुर्ग है वो नाहरगढ़ है। नाहरगढ़ किले का निर्माण किस वर्ष में पूर्ण हुआ? नाहरगढ़ किला जो है सात सौ चौंतीस ईस्वी में बन के पूर्ण हुआ था। अगला देखिए सुदर्शनगढ़, ये सबसे फर्स्ट टाइम पे भी क्वेश्चन आ चुका था, बीच में भी आ गया था। नाहरगढ़ के किले को ही सुदर्शनगढ़ का किला कहा जाता है। जगत सिंह की प्रेमिका रसकपुर को किस किले में बंदी बनाया गया? तो जगत सिंह की प्रेमिका रसकपुर को नाहरगढ़ के किले में बंदी बना के रखा गया। माधव सिंह की नौ पासवानों को एक जैसे दो मंजिला नौ महल किस किले में बनाए गए? तो माधव सिंह ने जी, माधव सिंह जी ने जो अपने नौ महल बनाए थे वो नाहरगढ़ के किले में बनवाए थे। मान सिंह की रानी कनकावती ने अपने पुत्र की याद में जगत शिरोमणि का मंदिर कहाँ बनाया? तो रानी कनकावती ने जो जगत शिरोमणि का मंदिर है, जिसे मीरा मंदिर भी कहा जाता है, वो आमेर के किले में बनवाया है। फर्ग्यूसन ने किस किले के प्रवेश द्वार को विश्व का सर्वश्रेष्ठ प्रवेश द्वार बताया है? तो चित्तौड़ का जो प्रवेश द्वार है उन्होंने इसे विश्व का सर्वश्रेष्ठ प्रवेश द्वार बताया है। बिशप हेवर ने किस किले के बारे में कहा है? जो मैंने केमलिन में सुना और अलब्रह्मा के बारे में जो कुछ सुना वो उस महल से कई गुना। और जो सबसे फर्ग्यूसन के द्वारा सबसे सर्वश्रेष्ठ जो प्रवेश द्वार है दोस्तों चित्तौड़ का नहीं है, सॉरी आमेर का किला है, और इसका आंसर भी आमेर का किला होगा। सवाई जयसिंह को हराकर आमेर का नाम मोमिनाबाद किसने रखा? तो सवाई जयसिंह को हराकर आमेर का नाम मोमिनाबाद रखने वाले हमारे बहादुर शाह जफर थे। हिंदू मुस्लिम शैली का प्रथम दुर्ग, हिंदू और मुस्लिम मिक्स शैली का आमेर का दुर्ग था, क्योंकि आपको पता है आमेर के राजा भारमल जी ने अपनी पुत्री का विवाह कर दिया था अकबर के साथ। राजस्थान का दक्षिण पूर्वी द्वार कौन सा किला है? चित्तौड़ के किले को यहाँ का दक्षिण पूर्वी द्वार कहा जाता है। वेल मछली की आकृति का किला कौन सा है? जो कि वेल मछली की आकृति के समान है। चित्तौड़गढ़ का दुर्ग वेल मछली की आकृति के समान माना जाता है। अगला प्रश्न है, राजस्थान का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट चित्तौड़ का किला है। किलों का सिरमौर किसे कहा जाता है? किलों का सिरमौर कहा जाता है चित्तौड़ को। दुर्गाधिराज किस किले को कहा जाता है? तो दुर्गाधिराज, इसका आंसर चित्तौड़ का नहीं होगा, इसका आंसर होगा रणथंभौर के किले को दुर्गाधिराज कहा जाता है। अगला प्रश्न, सर्वाधिक साकों का किला चित्तौड़गढ़ दुर्ग, जहां सर्वाधिक साके हुए तीन। राजस्थान का गौरव किस किले को कहा जाता है? चित्तौड़, रणथंभौर, कुंभलगढ़ या जैसलमेर। तो राजस्थान का जो गौरव का किला है वो हमारा चित्तौड़ दुर्ग है। बप्पा रावल को काला भोज की उपाधि किसने दी थी? बप्पा रावल जी को काला भोज की उपाधि दी थी हीरानंद ओझा ने।
आ, अगला देखिए, हिंगलू अहाड़ा के महल कहाँ पर है? तो हिंगलू अहाड़ा के जो महल है आपके चित्तौड़गढ़, मेहरानगढ़, रणथंभौर या जालौर, तो ये आपके चित्तौड़गढ़ में है। जयमल की हवेली कहाँ पर है? जयमल की हवेली चित्तौड़गढ़ में है। चित्तौड़ के किले में लव लघु दुर्ग, नवलखा बुर्ज या नौकोटा मकान का निर्माण किसने कराया? ये देखिए पहले भी आ चुका है, बनबीर के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया है। चित्तौड़ के किले में मीरा मंदिर का निर्माण किसने करवाया? चित्तौड़ के किले में मीरा मंदिर का निर्माण करवाया गया था मोकल के समय पे करवाया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा मोकल। मुगल के समय पे, मुगल की याद में करवाया गया था। जो मीरा मंदिर है एक्चुअली में वो दोस्तों गलत आंसर है, इसका कुंभा होगा। शिवाजी की कुलदेवी तुलजा भवानी का मंदिर किस किले में है? तो शिवानी जो शिवाजी की कुलदेवी है तुलजा भवानी, उनका मंदिर चित्तौड़ में है। एकमात्र मंदिर है राजस्थान में जिसका निर्माण बनवीर ने करवाया था। रैदास जी की छतरी कहाँ पर है? रैदास जी की छतरी चित्तौड़गढ़ किले में है। कुंभा द्वारा बनवाया गया विजय स्तंभ का निर्माता कौन है? जैता, अत्रि, महेश भट्ट या मंडन? तो जो विजय स्तंभ का निर्माण करवाया गया था उसका जो मेन जो निर्माण किया जाता है, मेन जो शिल्पीकार है वो माना जाता है अत्रि भट्ट जैता को। चित्तौड़ को सबसे पहले राजधानी किसने बनाया? जो किताबों में दोस्तों लिखा है कि जैत्र सिंह जी ने चित्तौड़ को सबसे पहले राजधानी बनाया था। चित्तौड़ के किले के प्रवेश द्वार का नाम क्या है? भैरव पोल, गणेश पोल, राम पोल या पाडन पोल? तो चित्तौड़ के किले के प्रवेश द्वार का नाम है पाडन पोल। बाघ सिंह जी की छतरी कहाँ है? बाघ सिंह जी की छतरी भी पाडर पोल में ही बनी हुई है। चित्तौड़ के पहले साके के समय कौन शासक था वहाँ का? तो जब पहला साका हुआ था रतन सिंह जी और रानी पद्मिनी के बीच हुआ था सबसे पहला साका। चित्तौड़ का पहला साका कब हुआ था? चित्तौड़ का पहला साका सन 1303 ईस्वी में हुआ था, चौबीस पच्चीस अगस्त के दिन। 1303 ईस्वी में चित्तौड़ के किले पर आक्रमण किसने किया? उस समय अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा आक्रमण किया गया था। खिलजी ने चित्तौड़ का जीतकर उसका नाम या किलेदार किसे बनाया? तो खिज्र खां जो थे उसे अप वहाँ का किलेदार बनाया था। खिज्र खां नहीं दोस्तों, कमालुद्दीन गर्ग को बनाया था और खिजराबाद रखा था अपने पुत्र खिज्र खां के नाम पर। राणा हमीर ने चित्तौड़ का किला किससे छीना था? तो राणा हमीर ने चित्तौड़ का किला जो खींचा छीना था वो थे आपके मालदेव सोनगरा। मालदेव सोनगरा से ये किल, जो किला था छीना था। पद्मावत की रचना किसने की? पद्मावत की रचना करने वाले थे हमारे मोहम्मद जायसी। पद्मावत की रचना किसने की? जायसी। चित्तौड़ का दूसरा साका कब हुआ? चित्तौड़ का दूसरा साका जो था तेरह तेरह सौ तीन ईस्वी में तो चित्तौड़ का पहला साका हुआ था। चित्तौड़ के दूसरे साके की बात करें तो चित्तौड़ का दूसरा साका आपका पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में हुआ था।
और उस समय बाघ सिंह जी ने यहाँ का नेतृत्व किया था। सो I hope दोस्तों देखिए काफ़ी सारे क्वेश्चन हो चुके हैं आपके, लगभग अगर मैं बात करूँ डेढ़ सौ से ज़्यादा क्वेश्चन आज की वीडियो में हमने कर लिए हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी वीडियो लंबी हो चुकी है बट क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो पूरी वीडियो देख ली होगी अगर आप लोगों ने तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके वीडियो को शेयर करें, क्योंकि जब भी लॉकडाउन खत्म होगा आपके एग्जाम आएंगे और काफ़ी हेल्पफुल भी ये रहने वाले हैं, खास करके हाई कोर्ट वाले एग्ज़ाम के लिए और पटवारी के लिए ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। और क्वेश्चन जो है मैंने कराए दोस्तों, छांट छांट के क्वेश्चन आपके लिए लेके आया हूँ, अलग अलग जगह से ढूंढ के काफ़ी मेहनत लगती है, तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।